Hello my dear media aspirants, media exams के इस प्लेटफॉर्म पर मैं Hari Shankar Soni आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। काफ़ी लोगों की क्वेरीज थी, काफ़ी सारे मैसेजेस थे कि एक लास्ट टाइम वीडियो बनाई जाए, क्या करें क्या नहीं करें, ठीक है। तो उसका एक शब्द में जो उत्तर होता है वो तो यही होता है कि भाई आप लास्ट टाइम में रिवीजन कीजिए, नया मत पढ़िए, और आपने जो भी Strategy बनाई है उसमें कुछ कमी रह गई है तो उसको पूरा कीजिए। प्रेशर बिल्कुल मत रखिए, क्योंकि अगर आप प्रेशर रखेंगे तो आप अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाएंगे। तो एक शब्द वाला उत्तर तो रिवीजन है, ठीक है। लेकिन कुछ ज़रूरी चीज़ें हैं जो आपको एग्ज़ाम देने से पहले पता होनी चाहिए, तो उस चीज़ की ओर आपका जो है ध्यान लेके जाऊंगा। और इस वीडियो में हम कुछ ज़रूरी चीज़ें जैसे कि एडमिट कार्ड के साथ में क्या सब कुछ चीज़ें लेके जानी है, किन बातों का जो है ध्यान रखना है, वो भी डिस्कस करने वाले हैं। एक क्वेश्चन ये भी था कि कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने सही रह सकते हैं, तो उसका भी एक ओवरव्यू जो है मैं आपको इसमें देने वाला हूँ, ठीक है। तो हर एक एस्पेक्ट की बात जो है मैं कोशिश कर रहा हूँ कि यहाँ पे की जाए। सबसे पहले आप सबको पता ही है कि आपका जो C O Q P seventeen mass communication का पेपर कोड है, जो पुराना नाम जिसका था P G Q P forty one, तो अब जो नई सीरीज़ है कोड्स की, तो उसमें ये बदलाव किया गया है कि जिस तरह का पेपर का नेचर होता है उस तरह का पेपर जो है आपको पहले दो वर्ड से पता चल जाएगा। जैसे कि लैंग्वेज बेस्ड कोई पेपर है तो वो एल से स्टार्ट होगा, बाकी आपके पेपर कॉमन पेपर्स में है, ठीक है, डोमेन स्पेसिफिक भी है और कॉमन भी चीज़ें उसके अंदर है, तो वो सी ओ करके स्टार्ट हो रहा है। सी ओ मतलब कि कॉमन क्वेश्चन पेपर सेवनटीन, ठीक है। और यहाँ पे जो आपका जो पेपर हो रहा है वो 10 June को होगा, साढ़े तीन से साढ़े पाँच बजे होगा, ठीक है। और क्लियरली इंफॉर्मेशन बुलेटिन के अंदर लिखा गया है कि कोशिश ये की जानी चाहिए या एडवाइस ये किया जाता है कि आप दो घंटे पहले जो है पेपर स्टार्ट होने के दो घंटे पहले वहाँ मौजूद रहें। लेकिन फिर भी अगर आपके पास टाइम कम रहता है या कोई ऐसी बात है तो आप ढाई बजे तक लास्ट तक पहुँच सकते हैं। ढाई बजे से लेट मतलब कि अपने पेपर से एक घंटे पहले तक तो किसी भी सिचुएशन में आना ही पड़ेगा, आपको पहुंचना ही है। इस बात का खास तौर से ध्यान रखें। और पेपर के दिन जो आपका डे है वो सैटरडे है, ठीक है। कंपटीशन पहले भी बता चुका हूँ पुरानी वीडियोस में, आपका जो इस पेपर कोड के लिए कंपटीशन है वो ठीक ठाक कंपटीशन है और वो है छः हज़ार पाँच सौ, ठीक है, सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड, साढ़े छः हज़ार लोग जो हैं आपके कम से कम इस पेपर में बैठेंगे। और ये मैं डेटा इसलिए दे पा रहा हूँ क्योंकि लास्ट ईयर जो IIMC में काउंसलिंग फॉर्म भरने वालों की संख्या थी वो करीब छप्पन सौ से भी ज़्यादा थी, तो हम मान के चलते हैं कि उससे करीब हज़ार तो होगा ही, तो करीब कम से कम जो है साढ़े छः हज़ार लोगों का बीच में जो है आपका कंपटीशन है वो आपको पता होना चाहिए। तो मैं ये डराने के लिए मैंने ये आंकड़ा नहीं रखा है, आपको बताने के लिए कि कहीं किसी ने नहीं सुना हो तो सुन ले भाई, है ना। तो यहाँ पे डरना नहीं है क्योंकि जो डर गया वो आप जानते हैं कि क्या हो गया, ठीक है। तो डरने से नहीं होता, आपको फाइट करना पड़ता है। ये एक कंपटीशन है, एक लड़ाई है, तो आप लड़िए अपनी लड़ाई जैसे भी आप लड़ना चाहते हैं, ठीक है। देखो, अगर हम बात करें कि कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करें, ठीक है, और कैसे जो है अच्छे मार्क्स ला सकते हैं, तो अगर आपको टॉप हंड्रेड, टॉप टू हंड्रेड में आना है तो आपको कहीं ना कहीं इसके अराउंड जो है रखना पड़ेगा अपना नंबर। 300 के आसपास कुछ नंबर आप बनाएंगे तो 300 नंबर बनाने वालों के जो है मैं मानता हूँ कि टॉप 100 रैंक में, टॉप 150 में, टॉप 200 में 300 मार्क्स के आसपास रहेंगे। और अगर आपके मार्क्स जो हैं 280 से कहीं ना कहीं नीचे चले गए तो फिर आपको जो है अपना मनपसंद, अपना जो डिज़ायर्ड कोर्स है, डिज़ायर्ड कैंपस है, जैसे IIMC की बात कर लें या कोई यूनिवर्सिटी की बात कर लें, तो वो मुश्किल हो जाता है, नामुमकिन फिर भी नहीं है। एडमिशन होने वाले का तो मैं यही भी कह सकता हूँ कि 240 नंबर पर भी हो ही जाता है, ठीक है, कहीं ना कहीं किसी न किसी यूनिवर्सिटी में। लेकिन जिस डिज़ायर्ड यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट में आप चाहते हैं, उसका डिज़ायर्ड कोर्स चाहते हैं, तो उसके लिए फिर आपको मैक्सिमम निकालना पड़ेगा, ठीक है। आईपीएल में ऑरेंज कैप लेनी है तो भाई साहब मैक्सिमम नंबर बनाने पड़ेंगे, मैक्सिमम रन्स बनाने पड़ेंगे, ठीक है, नहीं तो ऑरेंज कैप नहीं मिल पाएगी, ठीक है। तो फाइट उस तरह की है। तो एक एजम्पशन मैंने किया है कि एक ठीक ठाक एस्पायरेंट जो है, ठीक है, किस तरह के नंबर बना सकता है, ठीक है। तो आप सबको पता होगा कि 400 नंबर का पेपर है, उसमें 300 बनाना आपके लिए ठीक रहेगा। 300 बनाने का मतलब ये है कि जो पार्ट बी है, ठीक है, पार्ट बी में 230 के आसपास आपके नंबर हो, पार्ट ए में 70 के आसपास आपके नंबर हो, तो करीब आपके 300 मार्क्स बन पा रहे होते हैं। और एक दूसरा एजम्पशन जो है मैंने ठीक ठाक तरीके से लिया है डिटेल में कि कैसे बन सकता है, ठीक है। तो मान लीजिए आपने पार्ट ए अटेम्प्ट किया, तो पार्ट ए के अंदर 21 क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट किए, चार क्वेश्चन ऐसे थे जो आपको बिल्कुल नहीं पता कि ये जो टॉपिक है मैंने नहीं पढ़ा। मान लीजिए टाइम एंड वर्क के ऊपर जो है क्वेश्चन आ गया, ठीक है, कैलेंडर पे क्वेश्चन आ गया, क्लॉक पे क्वेश्चन आ गया, ये वाले जो टॉपिक्स हैं जिसमें कम क्वेश्चन पूछे गए हैं अब तक, उसमें से क्वेश्चन अब आ जाता है, ठीक है, और आपने वो प्रिपेयर नहीं किया, तो ऐसे क्वेश्चन अगर कोई आ जाता है जो आपने प्रिपेयर नहीं किया तो उसको अटेम्प्ट करने में फ़ायदा नहीं है, खासतौर से मैथमेटिक्स में। लॉजिकल रीजनिंग में फिर भी आप दिमाग लगा सकते हैं, ग्रामर में फिर भी आप आ, कुछ कर सकते हैं, सोच सकते हैं, लेकिन मैथमेटिक्स में अगर आपको जो फॉर्मूलाज नहीं आते तो फिर दिक्कत हो जाती है। और पार्ट ए में किस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं वो भी मैं जो है आगे डिस्कस करने वाला हूँ, ठीक है। तो अटेम्प्ट की बात करें तो चार क्वेश्चन उसने अटेम्प्ट नहीं किए, 21 अटेम्प्ट किए, उसमें से उसने सही किए जो है 18। नेगेटिव मार्किंग इस हिसाब से बन जाती है तीन मार्क्स की, ठीक है। टोटल ओवरऑल जो उसके मार्क्स हो जाते हैं वो है 69।
तो 21 अटेम्प्ट करके चार छोड़ के अट्ठ, उसमें से 18 सही करके 18 क्वेश्चन सही करके 69 मार्क्स उन्हें एक एस्पायरेंट ऐसा है जो बना लेता है। मतलब कि पार्ट ए में ना तो बहुत ज़्यादा अच्छा है ना ही ख़राब है, ठीक है, क्योंकि उसने चार क्वेश्चन तो एज इट इज़ छोड़े हैं, उसमें भी तीन क्वेश्चन उसके गलत हुए हैं, उसके बावजूद उसके 69 मार्क्स हैं पार्ट ए के अंदर। बहुत अच्छा नहीं है लेकिन बहुत ख़राब वाली स्थिति भी यहाँ पे नहीं है, ठीक है। पार्ट बी में जो है बहुत अच्छा करके आता है, 75 में से वो 68 अटेम्प्ट कर रहा है, मतलब कि सात क्वेश्चन को वो एज इट इज़ छोड़ रहा है कि उसको बिल्कुल नहीं आता, टच भी नहीं किया, अनअटेम्प्टेड है, ठीक है। उसमें से 68 में से सात क्वेश्चन और उसको नहीं आते, मतलब ये फिर तुक्का लगाया था वो गलत हो गए। ऐसे करके 75 में से 68 अटेम्प्ट किए, 68 में से 61 सही किए, सात की नेगेटिव मार्किंग हो गई। ओवरऑल आपकी जो नंबर निकल के आ गए दो सौ सैंतीस पार्ट बी में, ठीक है। अब आइए पीछे, तो 273 और आपके जो है 69, ठीक है, दो सौ सैंतीस प्लस सिक्सटी नाइन, उनहत्तर, तो ये आपके जो मार्क्स आ रहे हैं तीन सौ छः आ रहे हैं, जो कि अच्छे मार्क्स हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब मान लो कि कोई अच्छा एसएससी वगैरह की तैयारी करने वाला है, उसको मैथमेटिक्स अच्छी आ रही है, ग्रामर अच्छी आ रही है, लॉजिकल रीजनिंग आ रही है, तो यहाँ वो 80 नंबर भी बना सकता है। यहाँ अगर 80 बना रहा है तो हो सकता है कि उसको मीडिया सेगमेंट थोड़ा अच्छे से नहीं आता हो, ठीक है, तो वहाँ उसने कम कर दिया, तो फिर भी वो 300 तक पहुँच सकता है, ठीक है। तो आप किस तरह के कैंडिडेट हो उस हिसाब से अपनी Strategy बना के आगे बढ़ना। तो ये तो आपका जवाब हो गया कि कितने अटेम्प्ट करने ठीक रहेंगे, ठीक है। दूसरा, ये कुछ टॉपिक्स हैं जिस जहाँ से आज तक जो है क्वेश्चंस आए हैं, ठीक है। सबसे जो बड़ा सेगमेंट है वो ग्रामर का है, ठीक है। सबसे बड़ा जो सेगमेंट है वो ग्रामर का है, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन ग्रामर से ओवरऑल जो है पूछे गए हैं। उसके बाद जो है लॉजिकल रीजनिंग है, थर्ड नंबर पे मैथ्स है। कुछ कुछ क्वेश्चन जीके के भी जो है यहाँ पे पार्ट ए में जीके के क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं। कई बार बिल्कुल नहीं पूछा गया, कई बार चार क्वेश्चन, तो कभी पाँच, कभी पाँच। और मैं इस बार दो, दो हज़ार तेईस में मान के चलता हूँ कि जीरो क्वेश्चन आएंगे, उस हिसाब से आप चलिए कि पार्ट ए जीके के लिए नहीं है, हालांकि सिलेबस में लिखा है कि जीके पार्ट ए में भी आएगा और आते भी हैं चार पांच क्वेश्चन, लेकिन फिर भी अगर हम वेटेज देखें देखें जीके को हटा के, तो ग्रामर का जो वेटेज है सबसे ज़्यादा है, ठीक है। और जो मैथमेटिक्स में बहुत बचपन से वीक रहा है, लास्ट टाइम में ये जो एक दो दिन आपके पास बचे हैं, मैथमेटिक्स में जो है अपना टाइम मत खराब कीजिए। लॉजिकल रीजनिंग के इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस हैं उसको थोड़ा सा देख लेना। ग्रामर में जो है थोड़े से रूल्स हैं, प्रीपोजिशन वगैरह हैं, वर्ब हैं, ठीक है, वो थोड़ा सा देखने से आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। और किन किन टॉपिक से क्या क्वेश्चन आए इसकी लिस्ट आप यहाँ से देख पा रहे हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ इसको पूरा डिस्कस नहीं करने वाला हूँ कि कहाँ से कितना आया है, आप खुद से देख सकते हैं, ठीक है। जैसे कि फिल इन द ब्लैंक्स वाले क्वेश्चन बहुत अच्छे खासे आते हैं, ठीक है, जिसमें प्रीपोजिशन वगैरह खास तौर से रहती है। वर्ब जो है, वर्ब से बहुत सारे क्वेश्चन, करेक्ट वर्ब फिलिंग का जो क्वेश्चन है वो भी अच्छा खासा आता है। और यह भी जो है आप जो है सिमिलर वर्ड्स जो होते हैं, ठीक है, सिनोनिम एंटोनिम जो होता है वो आप कर सकते हो, ठीक है। तो सिनोम एंटोम जो भी आप कहते हो, जिस जो भी आपका प्रोनाउंसिएशन रहता है, जिसे भी कहना चाहो, ठीक है, तो वो आप करके जाना। नंबर सीरीज इंपॉर्टेंट है, रिलेशनशिप वाला, डिफरेंट वर्ड या फिर डिफरेंट नंबर फाइंड आउट करने वाला, ब्लड रिलेशन वाला, स्टेटमेंट अजम्पशंस, इसमें बहुत से लोगों को दिक्कत है, ठीक है। कुछ लोगों का देखो कहना ये है कि सर एसर्शन वाले क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आए हैं, ठीक है, तो एसर्शन किया जाए कि क्या किया जाए, ठीक है। तो देखो एक तो है एसर्शन एंड रीजन वाला क्वेश्चन, दूसरा है स्टेटमेंट एंड एजम्पशन वाला क्वेश्चन, ठीक है, तीसरा एक और है स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन वाला क्वेश्चन, ठीक है। ये दोनों कहीं ना कहीं एक तरह के क्वेश्चन हो जाते हैं, लेकिन ये क्वेश्चन बहुत अलग टाइप का है। एसर्शन और रीजन वाले क्वेश्चन स्टेटमेंट कंक्लूजन की तरह नहीं होते हैं, बहुत से एस्पिरेंट इस बात की जानकारी नहीं रखते, उस हिसाब से गलत अटेम्प्ट करके आते हैं। एसर्शन का मतलब ये है कि एक दावा किया गया है, आपसे जो है पूछा जा रहा है कि पहले दावा सही है भी या नहीं है। देखिए जब भी आपने स्टेटमेंट अजम्पशन वाला क्वेश्चन देखा होगा तो कहीं ऐसा नहीं लिखा होता कि स्टेटमेंट सही है या गलत है। स्टेटमेंट देने के बाद उसी के बेसिस पे अजम्पशंस क्या निकल रहे हैं, स्टेटमेंट देने के बाद उसी के बेसिस पे कंक्लूजन क्या निकल रहे हैं, वो होता है। एसर्शन और रीजन में आपको पहले ये भी चेक करना होता है कि जो एक स्टेटमेंट दिया है, जिसे हम एसर्शन कह रहे हैं, वो सही है कि नहीं है, ठीक है। तो उसके बाद रीजन वाला स्टेटमेंट भी चेक करना होता है कि रीजन सही है कि नहीं है। तो पहले दोनों को इंडिपेंडेंटली आप चेक कीजिए कि दोनों स्टेटमेंट सही है कि नहीं है। उसके बाद इसका अगर इसके साथ रिलेशन है तो उस हिसाब से आपको आंसर करना है, ठीक है। इसको आपको रियल वर्ड से, अपने परसेप्शन से, अपनी नॉलेज से कनेक्ट करना है, ठीक है। स्टेटमेंट अजम्पशन और स्टेटमेंट कंक्लूजन वाले क्वेश्चन में आपको रियल वर्ड से और अपने परसेप्शन से जो है कनेक्ट नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखना। उसमें जो स्टेटमेंट है वही दुनिया में परम सत्य है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे असर्शन वाला जो क्वेश्चन है, असर्शन के अंदर आपको जो है रियल वर्ड से, अपने परसेप्शन से कनेक्ट करके अपनी नॉलेज के बेसिस पर भी आंसर करना है। और जो पैसेज वाले क्वेश्चन आते हैं वो तो पैसेज के बेसिस पे ही देने होते हैं और वो चीज़ इंस्ट्रक्शन के अंदर लिखी भी होती है, आप सब लोग मेरे ख्याल से जानते होंगे, तो उसमें तो दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। और जैसे कि जो अच्छे टॉपिक्स हैं मैथमेटिक्स के इजी होने वाले, उसको आप करके जाइए। जैसे कि H C F L C F का क्वेश्चन 2021 में आया हुआ है, आप बहुत इजी है इसको सीखना, तो वो सीख सकते हैं। परसेंटेज वाले इजी होते हैं। और जैसे कि प्रॉफिट एंड लॉस से जो क्वेश्चन है वो काफ़ी ज़्यादा आ गए थे, थोड़ा सा प्रॉफिट लॉस जो है इंपॉर्टेंट है, तो ऐसा करके जाइए। रेशियो और प्रोपोर्शन वाले क्वेश्चन ईजी होते हैं, तो वो अगर आप करना चाह रहे हैं तो उस पर थोड़ी सी प्रैक्टिस ज़्यादा करना लास्ट टाइम में, ठीक है। तो ये सिलेबस तो मैं मानता हूँ कि आप सब लोगों के पास होगा ही, आपने काफ़ी सारे टॉपिक्स ये सब क्लियर किए ही होंगे, ठीक है। और जैसा मैंने पहले कहा कि जो पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर पेपर्स में वो अच्छे से करके जाएं। और ये जो है चैप्टर एट, ठीक है, चैप्टर एट जो है मैं डिटेल में दिखाऊंगा। चैप्टर एट इंफॉर्मेशन बुलेटिन के अंदर दे रखा है, ये आप सबको पढ़ना चाहिए, जो मैं आपको यहीं पर पढ़ा भी देता हूँ, ठीक है। पहली चीज़ दे रखी है, जैसे जैसा कि मैंने आपको पहले भी कहा कि दो घंटे पहले पहुंच जाना चाहिए, ये लिखा हुआ है आपकी इन्फॉर्मेशन बुलेटिन के अंदर, ठीक है। फिर भी आप एक घंटे पहले तक भी पहुंच जाएंगे तब तक चलेगा, लेकिन उससे ज़्यादा लेट आपको नहीं करना। और जैसे ही आप एग्जाम सेंटर पे एंट्री करते हो, एंट्री करने के बाद तुरंत आपको अपना रोल नंबर ढूंढते हुए कि कहाँ मेरी सीट है वहाँ बैठना है। पीसी होगा, आपको कंप्यूटर पे टेस्ट देना है, तो वहाँ पे रोल नंबर आपका मेंशन होगा, अपने रोल नंबर वाले कंप्यूटर पे ही बैठना है, दूसरे कंप्यूटर पे नहीं बैठना है। इस बात का खास ध्यान रखना आप सब लोग, ठीक है। एडमिट कार्ड जो है कलर प्रिंट करवा सको तो और अच्छी बात है, नहीं तो फिर कोई दिक्कत है नहीं, ठीक है। तो डॉक्यूमेंट्स का अभी मैं आपको थोड़ा पहले बता देता हूँ कि क्या रहने वाला है, ठीक है। Print copy of admit card, ठीक है। जब भी आप एडमिट कार्ड निकालो, दो एडमिट कार्ड निकाल लेना ताकि काम आए, ठीक है। एक खो भी जाए तो प्रिंटेड रहेगा तो ठीक रहेगा। और अपनी पीडीएफ जो है एडमिट कार्ड के अच्छे से सेव रखें, क्योंकि एडमिट कार्ड आगे बहुत काम आने वाला है आपका, काउंसलिंग के फॉर्म में काम आने वाला है, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखें कि एडमिट कार्ड को गुम नहीं करना है। पासपोर्ट साइज फ़ोटो जो है आपको चाहिए होगी, जो एक तो आपको फॉर्म पे अटैच कर लेनी है, फिर भी एक एक्स्ट्रा फ़ोटो आप लेके जाना, ठीक है। One passport size photograph same as uploaded on the online application form. जब आपने ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में पासपोर्ट साइज फ़ोटो लगाई थी वही की वही हो तो बेस्ट है। काफ़ी लोगों के ये मैसेज आए कि मेरे पास अब वो फोटोग्राफ नहीं है। अरे तो नहीं है तो बड़ी दिक्कत नहीं होगी जब तक उसमें आपका हुलिया ठीक ठाक है। अब आपने उस फोटोग्राफ में मान लीजिए सेव नहीं करवा रखा है, चश्मा है, ठीक है, बाल बड़े कर रखे हैं, अलग ही हुलिया है, अब आप एक अलग ही स्टाइल के साथ में दिख रहे हैं, तो इसमें एग्जामिनर को दिक्कत हो जाएगी ना भाई। मेन प्रैक्टिकल बात समझिए कि प्रैक्टिकल बात यह है कि जो आपको आइडेंटिफाई करेगा आपका एडमिट कार्ड देख के और आपका आईडी कार्ड देख के, उसको दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आप एडमिट कार्ड में कुछ दिख रहे हैं, आईडी प्रूफ में कुछ दिख रहे हैं, सामने कुछ दिख रहे हैं, तीनों का ही हुलिया अलग अलग है, तो उसको तो दिक्कत हो जाएगी ना। वो तो आपको एंड टाइम पे परेशानी करेगा कि नहीं साइड में खड़े वो आपका केस देखते हैं, बाकी सबको आगे डालेगा। तो ये दिक्कतें हो जाती है और होती भी है कुछ लोगों के साथ जो एकदम इसको लाइटली लेके चले जाते हैं, फिर दिक्कत होती है। जिसका सब ठीक है उसको कोई दिक्कत नहीं होती, स्मूथली सारी प्रोसेस जो है कंप्लीट हो जाती है, ठीक है। और एक आपका आईडी प्रूफ में आप आधार कार्ड या फिर पैन कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस ये सब लेके जा सकते हैं। और अगर कोई पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है तो उसके लिए अलग से प्रोविजंस हैं कि आपको अपना जो है सर्टिफिकेट वहाँ लेके जाना पड़ेगा। कोई भी मदद अगर आप ले रहे हैं वहाँ पे तो अपना जो सर्टिफिकेट है पीडब्ल्यूडी का वो लेके जाए वहाँ पे, ठीक है। एक पेन भी आपको साथ में लेके जाना है, सिंपल सा ट्रांसपेरेंट वॉल पेन जो होता है आपका, बॉल पेन जो है आप लेके जाए। रफ वर्क के लिए आपको वहाँ पे कागज़ जो है दिया जाएगा, ठीक है। तो आपको घर से कुछ भी लेके जाने की ज़रूरत नहीं है सिवाय एक पेन के। पानी की बोतल वगैरह आप ले सकते हैं, लेकिन वो भी बहुत छोटी सी और ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए, ठीक है। बाकी जो अपने ड्रेसिंग स्टाइल है उसको थोड़ा सा कॉमन बना के रखिए, ऐसे नहीं हो कि बहुत टाइट कपड़े आपने पहन रखे हो, बिना मतलब केप लगा रखी हो, ठीक है, इयररिंग्स डाल रखे हो, ऐसा कुछ, तो ये ठीक नहीं रहेगा। आप सब लोग समझदार हैं, पीजी लेवल के यहाँ पे जुड़े हुए हैं तो समझते ही हैं कि एग्ज़ाम में कैसे जाना होता है, ठीक है। बाकी आजकल लोग सोशल मीडिया पे इस पर भी बढ़िया बढ़िया वीडियोस बना रहे हैं, ठीक है, तो समझ ही जाते हैं लोग, ठीक है। तो ये जो है आपके डॉक्यूमेंट्स हैं जिस जो कि चैप्टर एट के अंदर लिखे हुए हैं। इस बात का ज़रूर ध्यान रखना है कि आपको जो है तुरंत बैठ जाना है और बैठने के बाद पीसी पे चेक करना है कि आपका रोल नंबर दिखा रहा है कि नहीं दिखा रहा, ठीक है। हो सकता है कि रोल नंबर सही था, आप बस बैठे पास वालों से बात कर रहे हैं और भाई तैयारी करके आए हो क्या, ऐसा नहीं करना है, बल्कि अपना ध्यान रखना है। सबसे पहले अपना पीसी चेक करना है, माउस चेक करना है, कीबोर्ड वगैरह ठीक से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। अगर आपका पीसी, अगर आपका सिस्टम ठीक से काम नहीं कर रहा है तो तुरंत रिपोर्ट करना है। ये जो ज़रूरी चीज़ें हैं देख लेना, नहीं तो फिर लास्ट टाइम में दिक्कत आपके हो सकती है। तो मैंने आपको डॉक्यूमेंट्स बता दिए, पार्ट ए के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बता दिए और पार्ट बी तो हम पहले से ही डिस्कस कर चुके हैं कि भाई मीडिया सेगमेंट पे आप ज़्यादा फोकस कीजिए, ठीक है। जीके जीएस का कोई एंड नहीं है, जितना पढ़ा है उतना ठीक है, उसको रिवाइज़ कीजिए। रिवीजन पे फोकस करना ज़्यादा बेटर है नए लास्ट टाइम में नए पढ़ने के हिसाब से देखें तो, क्योंकि नया पढ़ोगे प्रेशर आएगा, रिवीजन करोगे तो कॉन्फिडेंस आएगा। अब आपकी चॉइस है, आपकी Strategy है कि आप क्या करना चाह रहे हैं। मेरी ओर से आप सभी लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं। किसी भी तरह की कोई दिक्कत हो तो आप मुझे टेलीग्राम पे बता सकते हैं, ठीक है। और ये जो लास्ट ईयर की कट ऑफ है और बहुत से डॉक्यूमेंट्स रिलेटेड चीज़ें, प्रीवियस ईयर के पेपर्स अगर आपको नहीं मिले हैं तो Telegram Channel पे अवेलेबल हैं, लिंक्स जो है सारी डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। और मेरा काम अगर आपको पसंद आ रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों तक शेयर भी कर दीजिए। Thank you very much, all the best.